नमस्कार, आप देख रहे हैं next9life. पहलवानों का आंदोलन अब चरम सीमा पर पहुंचने वाला है। बताते चले कि jantarmantar पर हुई पहलवानों की कार्रवाई के बाद अब पहलवानों ने कुछ दिनों पहले ही किसानों से उम्मीद जताई और समर्थन करने के लिए कहा। बजरंग पुनिया ने खुद कहा, आह्वान किया किसानों का कि किसान यहाँ पर आए, ट्रैक्टर ट्रॉली जो भी लेकर के आना हो आए और यहाँ पर किसानों के जरिए पहलवानों का समर्थन किया जाए ताकि एक बार फिर से सरकार को घुटने टेकने पड़े। याद हो कि किसान आंदोलन के दौरान भी ऐसी ही police की कार्रवाई देखने के लिए मिली थी, जब पहले तो भाजपा के एक नेता के द्वारा किसानों के बीच में झड़प हुई, फिर फिर उसके बाद हिंसक रूप उस आंदोलन ने ले लिया। हालांकि उस वक्त आंदोलन कमज़ोर पड़ने लगा था, लेकिन police बल ज़्यादा तैनात थी। लेकिन इस हिंसक रूप के बीच में राकेश टिकैत के आंसू निकल गए। ये आंसू हिंसक हो चुके थे। चिंगारी इतनी भड़की कि सड़कों पर जाम लग गया, ट्रैक्टर ट्रॉली से जो रैली है वो निकाली जाने लगी और जो police बल थी वो हर बॉर्डर पर तैनात हुई। दिल्ली के हर बॉर्डर पर जो इंतजामात थे वो काफ़ी पुख्ता हो गए थे, धारा 144 लगाई गई थी। लेकिन उसके बावजूद क्या हुआ, किसानों की आवाज़ ने सरकार के घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। किसानों की एक आवाज़ ने सरकार को मजबूर कर दिया कि वो तीन काले कृषि कानून वापस ले ले। इसीलिए फिर से बजरंग पुनिया ने आह्वान किया और किसानों से मदद मांगी है। ये रिपोर्ट देखिए।
किसानों के ऊपर हुई police की कार्रवाई के बाद jantarmantar पर अब पहलवानों का प्रदर्शन और भी ज्यादा तेज होने की उम्मीद है। अब पहलवान किसी भी सूरत में पीछे हटने वाले नहीं हैं। और साथ ही बताते चले कि कुछ ही दिनों पहले बजरंग पुनिया ने भी आह्वान किया था कि हरियाणा के सभी किसान एक बार फिर से ट्रैक्टर ट्रॉली जो कुछ भी मिले उसे लेकर के jantarmantar पहुंचे। अब नहीं तो कब, अब हमारी बेटियों की गरिमा का सवाल है। बताते चले कि ऐसा ही तस्वीर किसान आंदोलन में देखने के लिए मिली थी। किसान आंदोलन में भी कुछ ऐसे ही वाक्य हुए थे जिसके बाद आंदोलन भड़का और सरकार को अपने घुटने टेकने पड़े। दिल्ली में हुए किसान आंदोलन में 2020 नवंबर के महीने में कुछ ऐसा ही हुआ था जब तीन कृषि कानूनों को लेकर के आंदोलन जोरों पर था, लेकिन बीच में कुछ महीनों बाद आंदोलन कमजोर पड़ने लगा तो लोगों ने इसके फायदे उठाने शुरू किए। पूरा माहौल बन गया और कहा गया कि आंदोलन की जड़ें उखड़ गई हैं। इस दौरान सैकड़ों की संख्या में police बल भी तैनात किया गया, जिसे किसानों के आंदोलन को खत्म करने की तरफ एक कदम बढ़ाया गया।
28 जनवरी 2021 जब bjp के कुछ नेता किसानों के प्रदर्शन स्थल पर पहुँचे और वहाँ जाकर के उन्हें समझाने की कोशिश की। इसी बीच दोनों में जमकर के झड़प हुई और किसानों के साथ मारपीट भी की गई। भारतीय किसान यूनियन के प्रवक्ता राकेश टिकैत इससे काफी दुखी हुए, वो रो पड़े और यही आंदोलन का टर्निंग पॉइंट साबित हुआ। नेता की आँखों से आँसू देख करके किसान भड़क गए और देखते ही देखते भारी संख्या में किसान गाजीपुर बॉर्डर पर जुट गए। हजारों की संख्या में ट्रैक्टर रैली निकाली गई और आंदोलन दुगनी ताकत के साथ आगे बढ़ने लगा। नतीजा ये हुआ कि सरकार को अपने घुटने टेकने पड़े और कृषि कानूनों को वापस लेना पड़ा। यही वजह है कि पहलवानों ने एक बार फिर से किसानों का आह्वान किया है और कहा है कि जिस तरीके से कृषि कानूनों पर वापस सरकार के घुटने टेकने पर किसानों ने मजबूर किया, वैसे ही इस मुद्दे पर भी बृजभूषण का इस्तीफा दिलाने के लिए किसानों को आगे आना चाहिए। अब देश का नाम रोशन करने वाले पहलवान खुद के साथ मारपीट के आरोप लगा रहे हैं और साथ ही पहलवानों के आँसू पूरी दुनिया देख रही है। सोशल मीडिया पर तमाम विपक्षी दल प्रतिक्रिया दे रहे हैं और बताते चले कि राकेश टिकैत के आँसू भी इसी तरीके से एक बड़े आंदोलन को जन्म देने में सफल हुए थे। अब वही काम यहाँ पर पहलवानों के आँसू भी करते हुए नजर आ रहे हैं। police की इस कार्रवाई ने प्रदर्शन में चिंगारी भड़का दी है। एक और police की ये कार्रवाई जिसमें हिंसक झड़प हुई, पहलवानों को चोटें लगी, सर फूटा और वहीं दूसरी ओर बृजभूषण को भारतीय जनता पार्टी का मिल रहा साथ पहलवानों के लिए एक चिंगारी का काम कर रहा है और ये बल दे रहा है कि वो और भी अपना आंदोलन ज्यादा से ज्यादा समय तक आगे बढ़ा सके। अब देखना ये है कि आंदोलन कब तक आगे बढ़ता है और क्या किसान इन पहलवानों का समर्थन करने के लिए ट्रैक्टर और ट्रॉली के साथ उसी समय की तरह दोबारा से सड़कों पर नजर आएँगे और पहलवानों को क्या ये अधिकार दिला पाएँगे।
तो देखा आपने इस रिपोर्ट में कैसे बजरंग पुनिया यहाँ पर किसानों से आह्वान करते हुए नजर आ रहे हैं। बताते चले कि इस पूरे मामले में एक और पहलवान जहाँ जल्द से जल्द कार्रवाई की मांग कर रहे हैं, इंसाफ की मांग कर रहे हैं, वहीं police का भी बयान सामने आया है। पॉक्सो एक्ट के तहत बृजभूषण शरण सिंह पर कन्नड़ प्लेस थाने में मामला दर्ज कर लिया गया है। लेकिन ये जो पूरा मामला है वो 10 साल पुराना है, यानी कि 2012 से 2022 के बीच में तमाम सबूतों को खंगालना है, उस घटना की एक बार फिर से तहकीकात करनी है। ऐसे में police ने साफ कहा है क्योंकि ये पूरा मामला का, काफ़ी लंबा है, 10 साल का समय लगा है, ऐसे में इसकी छानबीन करने में भी एक लंबा वक्त लगेगा। ऐसे में जो बयान है वो मजिस्ट्रेट के आगे अभी दर्ज नहीं किए गए हैं। उन सात महिला पहलवानों का जो बयान है मजिस्ट्रेट के आगे दर्ज भी करना होगा। इसके लिए मजिस्ट्रेट तारीख देंगे, लेकिन तारीख देने से पहले police को अर्जी दाखिल करनी होती है मजिस्ट्रेट के आगे कि वो बयान दर्ज करे, लेकिन ऐसा अभी तक कुछ भी नहीं हुआ है। ऐसे में अब जो इंसाफ की लड़ाई है कहीं ना कहीं कमज़ोर हो रही है, लेकिन यहाँ पर मांग ये की जा रही है कि भले ही दस साल लगे उसकी जो जांच पड़ताल है उसमें लंबे वक्त का समय police ले ले, लेकिन इस बीच जो इस्तीफ़ा है, कम से कम इस्तीफ़ा तो हो, कम से कम भारतीय जनता पार्टी की सरकार इस पर कार्रवाई तो करे। लेकिन हैरानी की बात यह है कि कर्नाटक चुनाव आ रहे हैं। कर्नाटक चुनाव के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर्नाटक में रैली कर रहे हैं। बेंगलुरु में उनके दो दिवसीय रैली होने वाली है, लेकिन इस रैली के बीच में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने jantarmantar पर बैठे पहलवानों का कहीं भी जिक्र नहीं किया है। अब ऐसे में जहां एक और लगातार प्रधानमंत्री से ये पहलवान उम्मीद लगाए बैठे हैं, वहीं jantarmantar पर इनका जो आंदोलन है वो इतनी ज़्यादा तूल पकड़ चुका है कि विपक्षी दल इसे मुद्दा बना करके बैठे हुए हैं। और वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो हर किसी मुद्दे पर बोलते हुए नजर आते हैं, लेकिन वो उस वक्त मौन है। रैलियों में उनसे कोई सवाल नहीं पूछ रहा कि आखिर उन पहलवानों पर आपकी क्या राय है, आप क्या कहना चाहते हो और क्यों बृजभूषण शरण सिंह पर कार्रवाई क्यों नहीं की जा रही है। एक और अगर बृजभूषण शरण सिंह के एफआईआर की लिस्ट टटोलने की कोशिश करें तो उनकी लिस्ट जो है, जो एफआईआर है वो खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। और दूसरी ओर बृजभूषण के खिलाफ चलता ये आंदोलन कहीं ना कहीं bjp पार्टी पर एक नकारात्मक प्रभाव डाल रहा है। लेकिन आखिर क्या वजह है कि इस प्रभाव के बीच भी बृजभूषण शरण सिंह को बचाने की कोशिश यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी कर रही है। भारतीय जनता पार्टी के वो लोग जो महिलाओं के प्रति बोलते थे, स्मृति ईरानी बोलती थी, योगी आदित्यनाथ के बयान इतने ज़्यादा आते थे, प्रधानमंत्री खुद बोलते थे, अमित शाह, ये तमाम ऐसे नेता हैं जो बड़े-बड़े बयान देते थे, लेकिन आज ये मौन धारण किए बैठे हैं। आखिर क्या वजह है, जनता इस सवाल पर लगातार बनी हुई है। फिलहाल आज के इस रिपोर्ट में इतना ही। देखते रहे next9life।